गया डोभी रोड इस्थिव डीएवी केंडी की साथ वर्सी ये बच्ची को स्कूल की बस में पुचल दिया इससे बच्ची माही में मौके पली जम्गों दिया या घटना स्कूल गेट के सामने ही हुई है बच्ची क्लास 2C में ही पढ़ती है वा बैजू विगहा के सत्यंद्र यादव की बेटी थी इस घटना से बोद गया के बैजू विगहा के लोग वा आम लोग काफी आख्वोशित हो गए है स्कूल के बाहर लोगों ने जम कर बवाल काटा लाश को करीब 3 घटे तक स्कूल गेट के बाहर से नहीं उठाने दिया काफी समझाने के बाद और स्कूल प्रबंधन के खिलाब कानूनी कारवाई कारवासन दिये जाने के बाद आख्वोशित ग्रामीर माली बच्ची के शब को पोश्माटन के लिए भेजा गया है इधर इंस्पेक्टर रुपेश कुमार ने बताया कि यह लापरवाही की वज़य से ही हुई है संबंदित मामले में जाच के बाद कानूनी कारवाई हो दिये वी में पढ़ने वाले बच्चों के अभिभावकों ने बताया कि स्कूल में स्वतंत्ता दिवस के मौके पर जंडा फैराए जाने के अलावा अन्य सांस्क्रितिक कारिक्रम भी थे इस वज़य से बच्चों के साथ उनके अभिभावकों को भी बुलाया गया बताया गया कि माही अपनी चाची के साथ स्कूल आई थी स्कूल में कारिक्रम खत्म होने के बाद दिपहर को बच्चे स्कूल से बाहर में करने लगे माही वाकुछ बच्चे स्कूल बस के फ्रंट के पास साइड में खरे थे इसी बीच तीम बच्चे एक साथ बस के फ्रंट से होते हुए रोट के और जाने के लिए बढ़े ही थे कि बस ने तेजी से आगे बढ़ी और माही को अगले पईये के चपेट में ले लिया और इसका सिर्फ बुरी तरह से फिचल दिया मौके पर मौजूर लोगों ने शोर मचाया और अन्य बच्चों को बस के फ्रंट सेक के साथ खीज कर दूर कर दिया बच्चे की मौत होती देख आसपास हड़े लोग भड़ गए और बवाल काटने लगे इधर स्कूल की बच्ची की मौत स्कूल बस से होने की सूचना पर स्कूल प्रबंधन ने स्कूल के मुख्य गेट को बंद करवा दिया गेट के अंदर किसी को भी जाने नहीं दिया जा रहा था ना ही मतक के परीजन से स्कूल प्रबंधन से जुड़े पदाजिकारी वा कल्मी बात करने को राजी हो रहे हैं यहां तक ही मीडिया कल्मियों को भी गेट के अंदर जाने नहीं दिया जा रहा था गटना की सूचना बोध गया पुलिस को दी गई, मौके पर पहुची पुलिस ने मोर्चा समभाला थानादेश रुपे स्कूमार बवाल कर रहे लोगों से बात्चीत करने लिए मृत्टक की परीजन बस चालग और प्रिंसिपल की ग्रफतारी की मांग पर अड़े थे काफी देर तक समझाने के बाद विस्साय लोग माने, पुलिस की और से आश्वाशन दिया गया कि चालग की ग्रफतारी हर हाल में होगी साथी स्कूल प्रबंधन के खिलाब कानूनी कारवाई में होगी गटना इस्तल पर मौजूद में तका के चाचा शक्ति कुमार ने बताया कि स्कूल से सूचना दी गई एक्सिडन हो गया है जब स्कूल पहुचे तो स्कूल का दरवाजा खुलने के बाद उन्होंने देखा कि उसकी भदीजी माही कुमार दस बर्स की मौत हो गया और शब लावारिस अवस्था में पढ़ा है पताया कि या घटना इएवी स्कूल के बस नंबर पच्पन से हुई है इसके लिए स्कूल पर शाशन दोस्ति है